Tasty Home Food में आज हम लोग आलू बैगन और मूली की सब्जी बनाएँगे, जो कि बहुत ही टेस्टी सब्जी बन के तैयार होती है। इसमें हम लोग आज प्याज का इस्तेमाल नहीं करेंगे, आज हम लोग बिना प्याज वाली सब्जी बनाएँगे। तो चलिए बनाने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन की घंटी ज़रूर दबा लीजिए, ताकि जो आने वाली वीडियो हो वो आप तक पहुंच सके। तो चलिए बिना देर के हुए अब हम लोग बनाना स्टार्ट करते हैं। ये बैगन है, ये आलू है, मूली है, दो मिर्च है और ये टमाटर है। एक कढ़ाई में हम सरसों की ऑयल डाल लिए हैं, आप जो ऑयल खाते होंगे वो आप डाल सकते हैं। इसमें हम थोड़ी सी जीरा ऐड कर देते हैं, थोड़ी सी सरसों। देखिए बिल्कुल ब्राउन हो जाएगा। इसमें हम थोड़ी सी मेथी ऐड करेंगे। अभी गोल्डन ब्राउन होने के बाद इसमें हम आलू ऐड कर देते हैं। इसी में हम मूली भी ऐड कर देते हैं। अच्छे से एक बार इसको हम भून लेंगे। बिल्कुल भी देखिए अच्छे से भून करके तैयार हो चुका है। इसमें हम जो मिर्च था उसको हम काट करके ऐड कर देते हैं और इसी में हम बैगन भी साथ में ऐड कर देते हैं। अच्छे से इसको हम लोग भून लेंगे। इसमें हम थोड़ी सी स्वाद के अनुसार आप अपना नमक डाल सकते हैं। नमक डालने के बाद बिल्कुल भी बैगन गल कर गल जाता है और इसमें पानी छोड़ देता है, जिससे बहुत ही अच्छा भुन जाता है ये। देखिए बिल्कुल भी भून करके तैयार है। अब इसमें हम थोड़ी सी हल्दी ऐड करेंगे, थोड़ी सी लाल मिर्च, गरम मसाला और धनिया ऐड करेंगे। इसको हम अच्छे से चला करके भून लेंगे थोड़ा मसाला। इसमें हम जो पेस्ट तैयार किए थे टमाटर का वो भी इसी में ऐड कर देंगे। जो टमाटर था उसका हम पेस्ट तैयार कर लिए थे। इससे बहुत ही कलर बहुत ही अच्छा आता है और स्वाद भी सब्जी का बढ़ जाता है। देखिए बिल्कुल भी हमारी सब्जी बिल्कुल भी भून करके पक के तैयार हो चुकी है। देखिए हल्की हल्की ऑयल छोड़ने लगी अब। अब इसमें हम पानी ऐड कर देते हैं एक कटोरी के करीब।
अब इसको हम थोड़ी देर पकने देते हैं। देखिए, बिल्कुल भी हम लोग की सब्ज़ी पक करके तैयार है। एक बार आप ज़रूर ऐसे करके बना करके देखें, बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बन के तैयार होती है। बिना प्याज की ये सब्ज़ी है। ज़रूर से ज़रूर एक बार आप ट्राई करिए और कमेंट करके बताइए कि आपको ये सब्ज़ी कैसे लगी। देखिए, बिल्कुल भी।